Hello students, welcome to Magnet Brains. मैं रूपाली वर्मा। हम अपने सभी चैप्टर्स को रिवाइज करें क्योंकि हमारे एग्जाम टेस्ट होते रहते हैं, तो हमको लगता है कि कोई हमें ऐसा हो कि हम जल्दी से रिवाइज कर लें। तो ये जो कंप्लीट चैप्टर रिवीजन हम सभी सभी के लिए लेकर आते हैं वो ये इसलिए है कि हम फटाफट चैप्टर्स को रिवाइज कर लें। हमारे चैनल पे हम ऐसी बहुत सी कोशिशें करते हैं कि आपके लिए पढ़ाई में किसी भी तरह की कोई मुश्किल का आपको सामना ना करना पड़े, इसीलिए हमारे चैनल पे आपको किंडरगार्टन से लेकर क्लास ट्वेल्व तक state board, Hindi medium, English medium, NTSC, olympiad, सब भी जितना भी स्टडी मटेरियल है आपको टोटल हंड्रेड परसेंट फ्री मिलता है। हम कभी ऐसा नहीं करते हैं आपको दो वीडियो देने के बाद आपसे किसी तरह का पेमेंट रिक्वायर्ड करें, आपसे बोलें कि किसी तरह का पैकेज परचेज कीजिए, ऐसा कुछ भी नहीं होता। बस आप जितने भी वीडियो अपनी अपनी क्लास के या कुछ भी आप जो देखना चाहते हैं आराम से देखिए, जितनी बार देखना है आप देखिए, इसके लिए आपको कुछ भी पेमेंट करने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। तो आते हैं आज के वीडियो पर। आज जो हम वीडियो आपके लिए लेकर आए हैं वो है हमारी class twelfth Hindi course A core जो है, हिंदी का जो कोर है ए, उसकी ये आरोह बुक दो, आरोह भाग दो में पाठ है बारह bazar darshan. ध्यान रखिएगा, हिंदी की क्लास ट्वेल्थ की हिंदी कोर की बुक आरोह भाग दो का पाठ बारह है bazar darshan. आज हम इसका क्विक रिवीजन करेंगे, यानी कि हम फटाफट इस चैप्टर को रिवाइज करेंगे। इसका डिटेल एक्सप्लेनेशन एनसीईआरटी सॉल्यूशंस हम पहले भी करा चुके हैं, तो डिटेल एक्सप्लेनेशन के लिए आप उस वीडियो को देख सकते हैं। इस वीडियो में हम फटफट चैप्टर को समझेंगे और कुछ क्वेश्चंस जो हमने अभी तक सॉल्व नहीं किए हैं हम उनको करेंगे। तो स्टार्ट करते हैं चैप्टर। तो चैप्टर सबसे पहले हम पाठ के सार को समझेंगे। क्या है, इस कहानी में लेखक ने बाजार के आकर्षण का वर्णन किया है। इसमें लेखक बताते हैं कि बाजार के आकर्षण के कारण एक बार उनके मित्र बाजार गए तो वो बाजार से अनावश्यक सामान भी खरीद लाए। वह बाजार के आकर्षण बल पर इसका प्रकार बताते हैं। तो इस उन्होंने क्या हुआ, उनके एक मित्र थे, एक बार वो गए शॉपिंग करने और शॉपिंग करने वो गए तो बहुत फालतू का बहुत सारा सामान खरीद कर ले आए। तो अब उन्होंने से पूछा गया अभी कि आप इतना सारा क्यों लेकर आए, तो उन्होंने बोल उन्होंने इस आकर्षण जो इनका जो अट्रैक्शन बाजार पहुंच गए, भाई बाजार इतना सजा धजा रहता कि हम फंस ही जाते हैं उसी आकर्षण में, तो फंस जाने का उन्होंने कारण क्या बताया, क्या किया। साथ में ए, वे यह भी बताते हैं कि कुछ व्यक्ति ऐसे भी होते हैं जो बाजार के इस आकर्षण से प्रभावित नहीं हो पाते। तो अब उन्होंने बताया कि वहां पर भाई बहुत सब कुछ सबसे सजा धजा था, ये अच्छा है वो मिल लिया, और साथ में उनकी वाइफ थी, उन्होंने बोला कि भाई ये साथ थी, उन्होंने अपना खरीद लिया, ये चीज़ें बताई। लेकिन साथ में ही वो अपने एक और मित्र के बारे में बताते हैं।
कि भाई वो जब बाजार गए तो वो वहां से कुछ खरीद के ही नहीं लाए। तो उन्होंने बोला कि वहां पे बहुत सा ऐसा सामान था कि मुझे सब खरीदने का मन कर रहा था और कुछ भी छोड़ने की इच्छा नहीं कर रही थी, इसलिए मैं बगैर कुछ खरीदे ही वापस आ गया, क्योंकि अगर मैं कुछ लेता तो कुछ छोड़ना पड़ता, इसलिए मैं सभी कुछ जो है छोड़कर चला आया, क्योंकि मेरा वहां पर कुछ भी छोड़ने की इच्छा नहीं हो रही थी। लेखक बताते हैं कि बाजार में गजब का आकर्षण होता है। बाजार का आमं-, आ, का आमंत्रण को ग्राहक टाल नहीं पाता, ग्राहक अपने आमंत्रण में उलझ जाता है। तो क्या होता है, बाजार जब पहुंचते हैं हम, हम सभी मार्केट जाते हैं, कोई ये चीज अच्छी लग रही है, वो चीज अच्छी लग रही है, तो वो जो उसका जो अट्रैक्शन होता है हम उसमें फंस के रह जाते हैं। और आजकल तो दुकानें इतनी बढ़िया सजी होती हैं कि मन ही नहीं करता कि भैया ये चीज छोड़ो, लगता है ये भी ले लो, वो भी ले लो, वो भी ले लो, तो वही चीज होती है। वह दुकान से ए अधिक से अधिक सामानों को खरीदना चाहता है। लेखक का एक मित्र है जो बाजार जाकर खाली ही लौटता है। लेखक को अपने मित्र का स्वभाव अच्छा लगता है। उसका कहना है कि बाजार में कुछ भी ऐसी वस्तु है ही नहीं जिसे खरीदा ना जा सके, इसलिए वह खरीदता नहीं है। तो यहाँ पर वो बताते हैं कि जब हम बाजार पहुंचते हैं तो वहां के आकर्षण में हम फंस के अधिक से अधिक सामान, यानी कि हमारी जितनी जेब की कैपेसिटी होती है उससे कहीं ज्यादा उस आकर्षण में फंस कर हम वो सारा सामान खरीद ले आते हैं। घर आते हैं तो कभी-कभी लगता है अरे यार ये क्यों खरीदा, किस लिए खरीदा, होता ना हमें इसकी जरूरत नहीं थी। तो ये सब चीजें कारण क्यों होता है, ये होता है बाजार के आकर्षण के कारण, वहां के अट्रैक्शन के कारण ये सारी चीजें संभव होती हैं। बाजार का जादू चढ़ने और उतरने पर मनुष्य पर क्या-क्या असर पड़ता है, मतलब जब बाजार का जादू हम पर चढ़ता है और जब उतरता है तो क्या-क्या असर होता है। लेखक बताते हैं जब तक वस्तु के प्रति प्यास है तब तक कष्ट है। लेखक बाजार के प्रभाव से बचने का एक सरल उपाय बताते हैं। हमें खाली मन बाजार में नहीं जाना चाहिए, हमें हट के कारण लोभ का त्याग नहीं करना चाहिए, इससे मन दुर्लभ हो, दुर्बल हो जाता है और हमें मन की सुननी चाहिए। तो अब यहाँ पर इन्होंने जो तरीका बताया, सबसे पहले तो ये समझिए कि जब तक वस्तु के प्रति प्रयास है तब तक कष्ट है, यानी कि हमें जब तक किसी चीज का आकर्षण रहेगा तब तक हमें कष्ट बना रहेगा। हमें किसी चीज का लोभ नहीं रखना, किसी चीज को पाने की आस नहीं, प्यास नहीं रखनी, तो हम अब कष्ट मुक्त हो जाएंगे। तो पहले तो हमने आपको ये लाइन समझा दी। अब वो जो बताते हैं कि जब बाजार का जादू चढ़ता है तो हम वहां से बेइंतहा चीजें खरीदते हैं, मतलब जो हमें जिसकी जरूरत नहीं होती वो भी हम खरीद ले आते हैं। और खरीद के जब घर पहुंचते हैं और बाजार का जादू हम पर से उतरता है तब उसमें से बहुत सारी चीजें होती हैं जो हमारी जरूरत की होती ही नहीं है।
अब इस आकर्षण से बचने का वो कारण भी बताते हैं कि जब भी आप बाजार जाइए, जब भी आप बाजार जा रहे हैं, आप अपने मन को कभी भी खाली करके मत जाइए। कहने का मतलब जब भी खाली, मन खाली कैसे करने का, आप लिटरली ना मन को निकाल के खाली कर देंगे। कहने का तात्पर्य यहाँ पर यह है कि जब भी आप बाजार जाएं, एक लिस्ट आप सोच के जाओ, आपको ये खरीदना है, ये खरीदना है, ये खरीदना है, ये खरीदना है। तो जब आपने अपनी एक लिस्ट तैयार कर ली कि आपको इतना सब खरीदना है, तो आप उस लिस्ट में ही उलझे रह जाओगे, बाजार के आकर्षण में फंस ही नहीं पाओगे। तो ये होता है कि मन खाली कर, मतलब मन जो है, हमारे मन के अंदर क्या है कि आप जो हम सामान सोच के जा रहे हैं वो रखा। अब इसका देखो, इसका एक कारण यहाँ पर ये भी बताते हैं, अगर मन खाली है, मतलब हमने कुछ डिसाइड ही नहीं किया कि हमको क्या लेना है और हम बाजार पहुंच जाएं, तब नतीजा क्या होता है, हमने डिसाइड तो किया नहीं है, पॉकेट में पैसा है और हमने अनाप शनाप खरीदना शुरू कर दिया और घर आके तब हम पछताते हैं कि ये हमने क्या किया, हमने इतना पैसा फिजूल उड़ा दिया और इन सब की ज़रूरत यहाँ पर थी नहीं। तो ये होता है कारण। तो इसलिए हमेशा मन को भर के ही हमें बाजार जाना चाहिए। फिर है चूरन वाले भगत जी का जीवन हमें क्या शिक्षा देता है। तो उन्होंने एक चूरन वाले भगत जी की कहानी भी हमें लेखक ने बताई थी। तो उस उनकी उनका जीवन हमें क्या शिक्षा दे रहा है, हमें ये बताना है। लेखक अपने पड़ोसी चूरन बेचने वाले भगत जी के माध्यम से बताते हैं कि भगत जी दिन भर में मात्र छह आने कमाता है, लेकिन वह बाजार की मोह माया को अपने धंधे पर नहीं लागू होने देता। इस उदाहरण को बताने के पीछे लेखक ने चूरन वाले की प्रशंसा करनी चाहिए। वह इससे चूरन वाले के संयम को बताते हैं कि पैसे की व्यंग शक्ति ही बड़ी प्रचंड है। अब क्या होता है, पहले क्या है हम आपको एक किस्सा बता दें। उनके पड़ोस में एक चूरन बेचने वाले रहते थे, ठीक है, यहाँ पर क्या बताया, चूरन बेचने वाले भगत जी रहते थे। वो चूरन बनाते और बेचते। अब छह आने तब तक वो बेचते जब तक उनके पास छह आने एकत्र नहीं हो जाते। जैसे ही उनके पास छह आने आज के आ गए, जितना चूरन बचा वो फ्री बांट दिया करते थे। मतलब अब चाहते तो उनके पास चूरन था, सब लोग खरीदते भी थे, तो वो और पैसा कमा सकते थे, पर ऐसा हमेशा वो नहीं करते थे। वो क्यों ऐसा नहीं करते थे? क्योंकि उन्हें लगता था कि आज हमें हमें इस बाजार से जितना चाहिए था हमने ले लिया, अब इसके आगे हम कुछ हमें कुछ नहीं चाहिए, तो वो बाकी बचा सामान फ्री में बांट देते थे। तो यहाँ पर उनका, यहाँ इनका एग्जाम्पल देने का जो तात्पर्य था लेखक का वो एक था, एक तो वो भगत जी के बारे में प्रशंसा करना चाहते थे और दूसरा वो बताना चाहते थे कि वो बाजार के ऊपर एक तरीके से व्यंग कर रहे थे। बाजार क्या है, बेइंतहा कमाने के लिए, उसकी कोई लिमिट नहीं है, आप जितना चाहे वहां पर लुटा दीजिए और वहां जो जितने भी वहां पर दुकानदार होंगे आपको लूटते चले जाएंगे, वो आपको रोकेंगे नहीं। लेकिन यहाँ उसके जस्ट पलट था, भगत जी एक तरीके से बाजार पर हंस रहे थे वहाँ की जो परचेजिंग पावर, जो परचेज की जो शक्ति है, लोगों को लूटने की जो शक्ति है, उस पर वो व्यंग कर रहे थे कि देखो इस तरीके से बाजार चलता है। पैसे के लालच में वह बड़ी से बड़ी फिजूल खर्च कर लेता है। एक और एक और वह चूरन वाले का उदाहरण देकर संयम को भी बताते हैं। तो तीसरी चीज जो हमें बता रहे हैं वो है संयम। भाई हम दुकानदार के लिए संयम, हम चाहते, अगर वो चाहते तो वो और ज्यादा पैसा कमा सकते थे, ज्यादा चूरन बनाते और ज्यादा बेचते, जो बचा हुआ है उसको भी बेचकर, जरूरी नहीं छह आने के दस आने भी कमा सकते थे, लेकिन वो ऐसा नहीं करते हैं। क्यों? वो बताते हैं कि हमें संयम रखना है। किस चीज का संयम? कि हम किसी को लूट नहीं रहे हैं। माना कि पैसा हमारे पास बहुत है, लेकिन बेइंतहा लूट भी नहीं। अगर खरीदार ग्राहक को संयम रखना है तो दुकानदार को भी संयमी होना चाहिए। अब इस पूरे पाठ का निष्कर्ष क्या निकलता है? बाजार की आकर्षण शक्ति बहुत ज्यादा है। लेखक बताते हैं कि चूरन वाला बाजार में रहकर पैसे को खर्च नहीं करता, वह बाजार के आकर्षण से प्रभावित नहीं होता, संयम रखता है। इस प्रकार लेखक हम बाजार के मोह माया के बारे में बताते हैं। तो पूरा निष्कर्ष यहाँ पर निकला। उन्होंने अपने दोस्तों के बारे में, चूरन वाले के बारे में हमें कई उदाहरणों के द्वारा चीजें समझाने की कोशिश करी है कि बाजार का मोह क्या होता है और संयम से हम उसे किस तरीके से बाजार के मोह से बच सकते हैं, क्योंकि बाजार तो हमें लुभाएगा ही। आजकल की मॉल सभ्यता तो हमें और बहुत बहुत ज्यादा मोहित करती है। तो बाजार का काम है हमको आकर्षित करना, अपनी तरफ खींचना, लेकिन हमारे अंदर संयम होना जरूरी है और संयम के भी लेखक ने इस पाठ में कई तरीके बताए। तो ये हमारा पाठ था, हमने यहाँ समझ लिया। अब हम आगे बढ़ते हैं इस पाठ के कुछ प्रश्नों पर। प्रश्न संख्या एक है, bazar darshan से क्या अभिप्राय है? यहाँ पर bazar darshan से क्या अभिप्राय दिया जा रहा है, इसका क्या मतलब हमको समझाया जा रहा है। bazar darshan से लेखक का अभिप्राय है बाजार में दर्शन करवाना, अर्थात बाजार के बारे में बताना कि कौन कौन सी चीजें मिलती हैं, कि वस्तुओं की बिक्री ज्यादा होती है, ये बाजार किस तरह आकर्षित करता है, लोग क्यों बाजार से ही आकर्षित होते हैं। तो bazar darshan से यहाँ पर लेखक का तात्पर्य है बाजार के दर्शन कराना, अर्थात बाजार में ऐसा क्या-क्या होता है जो हमें अपनी तरफ आकर्षित करता है, हम उसके आकर्षण से कैसे बच सकते हैं, बाजार में सामान किस तरीके से बेचा जाता है, होता है ना कि बहुत तरीके से सजा धजा के बेचा जाता है, तो इस तरीके से हमें बाजार के बारे में पूरी तरीके से इंफॉर्मेशन देने का काम इस पाठ के जरिए हमें लेखक ने किया है कि हम बाजार हमें आकर्षित करता है तो हमें संयमित रहना है, क्या करना है, ये सभी कुछ हमें इस पाठ के जरिए लेखक ने बताने का प्रयास किया है।
प्रश्न संख्या दो है, उपभोक्तावादी संस्कृति क्या है? अब एक शब्द इस्तेमाल पाठ में किया गया, उपभोक्तावादी संस्कृति। तो ये क्या होती है? उपभोक्तावादी संस्कृति वास्तव में उपभोक्ताओं का समूह है। उपभोक्ता बाजार से सामान खरीदते हैं, यह वर्ग ही बाजार पैदा करता है। लोग अपने उपभोग की सारी वस्तुएं बाजार से खरीद के उनका उपभोग करते हैं। बाजार का सारा कारोबार इन्हीं पर निर्भर होता है। अब उपभोक्ता कौन होता है? बाजार सजा है, हम उपभोक्ता हैं, यानी कि हम अगर मार्केट जाते हैं कोई चीज खरीदने के लिए तो हम उपभोक्ता हुए। तो हमारा पूरा समूह यानी कि बाजार में आने वाला, खरीदारी करने वाला हर एक व्यक्ति उपभोक्ता होता है। और इस पूरे समूह को, जो पूरा समूह कहलाता है जो है वो होता है उपभोक्ता। हम अगर हमें हमारी ज़रूरत की सामग्री चाहिए तो हम कहाँ जाएंगे? हम बाजार जाएंगे। हमें सुई खरीदनी होगी तो भी हम बाजार जाएंगे, हमें कार खरीदनी होगी तो भी हम बाजार जाएंगे, कपड़ा खरीदना है तो हम बाजार जाएंगे, रुमाल खरीदना है तो हम बाजार जाएंगे। तो हमें कुछ भी खरीदना है तो हम बाजार जाएंगे। तो ये क्या कहलाता है? सामान खरीदना और उपभोग करना। तो ये क्या कहलाता है? उपभोग करना मतलब इस्तेमाल करना। तो ये सभी क्या कहलाता है? उपभोक्तावादी संस्कृति। प्रश्न संख्या तीन है, किस तरह का बाजार आदमी को ज्यादा आकर्षित करता है? किस तरह का बाजार आदमी को ज्यादा आकर्षित करता है? लेखक के अनुसार शॉपिंग मॉल व्यक्ति को ज्यादा आकर्षित करता है। उनकी सजावट देखकर व्यक्ति उनसे बहुत प्रभावित होता है, वह उनके आकर्षण के जाल में फंस जाता है। इसी कारण वह उन चीजों को भी खरीद लेता है जिसकी उसे कोई जरूरत नहीं होती है। वास्तव में शॉपिंग मॉल, मॉल ऊंचे रेटों पर सामान बेचते हैं। तो आजकल अगर हमें शॉपिंग करने के लिए होगा तो हम कहेंगे मॉल चलो, मॉल में खरीदते हैं। क्यों हम मॉल पसंद करते हैं? मॉल में हमें सुविधाएं दी जाती हैं, ठीक है। मार्केट हम जाएंगे हमें गर्मी लगेगी, सब कुछ होगा, परेशान है, धूप है। मॉल में आराम से एसी में टहल के हम खरीदारी कर रहे हैं, हमें सुविधाएं प्रदान हो रही हैं। दुकानें बहुत अच्छे से सजी हुई, आकर्षण है, इवन आपको ऑफर्स भी दिखाए जाते हैं, मगर वो ऑफर्स आपके होते नहीं हैं। क्या होता है, वो रेट्स को बढ़ा देते हैं और फिर उन्हें ऑफर्स दे देते हैं। एक्चुअली क्या होता है, मॉल में सामान हमेशा महंगा ही हमको मिलता है, कभी हमको सस्ता नहीं मिलेगा, हमेशा महंगा मिलता है। तो आजकल के लोगों को किस तरह का बाजार ज्यादा आकर्षित करता है? मॉल, मॉल जो होते हैं वो। प्रश्न संख्या चार है, बाजार का जादू क्या है? उसके चढ़ने उतरने का मनुष्य पर क्या प्रभाव पड़ता है? bazar darshan पाठ के आधार पर उत्तर दीजिए। तो अब देखिए क्या है, बाजार का जादू क्या है ये बताना है, उसका जादू चढ़ना और उतरना क्या है ये आपको बताना है। ये तीन चीजें आपको बतानी है और वो भी पाठ के आधार पर बतानी है।
आप अपने व्यूज नहीं आपको व्यक्त करने हैं, ये आपको पाठ के आधार पर बताना है। बाजार की चमक दमन व उसके आकर्षण में फंसकर व्यक्ति खरीदारी करता है तो यही बाजार का जादू है। यानी कि हम जब उसके आकर्षण में, अट्रैक्शन में फंस जाते हैं और फंसने के बाद जिनकी हमें ज़रूरत नहीं होती वो सामान भी हम खरीद लेते हैं, तो वो कहलाता है बाजार का जादू। बाजार का जादू मनुष्य पर तभी चलता है जब उसके पास धन होता है तथा वस्तुएं खरीदने की निर्णय क्षमता नहीं होती। और ये बाजार जादू कब चलता है? जब हमारी पॉकेट भरी हो, मतलब पैसा हो हमारे पास अच्छा खासा, और हम निर्णय करने की शक्ति हमारे पास ना हो कि हमें क्या खरीदना है, क्या नहीं खरीदना, क्या हमारी ज़रूरत है, क्या नहीं ज़रूरत है। तो ये शक्ति जब कमज़ोर होती है तब ये जादू बहुत तेजी से काम करता है। <coughs> वह आराम से अपनी शक्ति दिखाने के लिए निरर्थक चीजें खरीदता है और हम अपनी पॉकेट की शक्ति दिखाने के लिए बेफिजूल की चीजें खरीदने लगते हैं। जब पैसे खत्म हो जाते हैं तब उसे पता चलता है कि आराम के नाम पर जो गैर जरूरी वस्तुएं उसने खरीदी हैं वे अशांति उत्पन्न करने वाली हैं। वह झल्लाता है परंतु उसका अभिमान उसे तुष्ट नहीं करता, तुष्ट करता है। तो कहने का मत तात्पर्य यहाँ है कि जब वो आकर्षण में फंसकर सामान लेकर घर चला आता है और वो जादू जब उतरता है तब उसे लगता है कि ये सारा सामान तो हम निरर्थक यानी कि बेकार ले आए, और तब वो जल्लाता है, गुस्सा आता है, लेकिन इसका कोई फायदा नहीं होता। तो यहाँ पर ये पार्ट का जो क्विक रिवीजन था हमने खत्म किया। I hope आपको बहुत अच्छे से समझ में आ गया होगा। इस जो हम हिंदी में जितने भी one shot revision आपके लिए लेकर आते हैं, ये सिर्फ आपके लिए हिंदी में ही नहीं, बाकी आपके क्लास के जितने भी सब्जेक्ट्स हैं सभी में आपके लिए one shot revision अवेलेबल है। तो ये आपको मिलेंगे कैसे, इसके लिए आपको आना होगा हमारे चैनल magnetsbrain.com पे। जब आप यहाँ पर आएंगे तो आप देखेंगे कि यहाँ पर CBSE English medium दिया हुआ है, इसे आप क्लिक करेंगे। क्लिक करते ही आपके सामने one shot revision आ जाएंगे, इसे क्लिक करिए, फिर आपके सामने वो सभी क्लासेस आ जाएंगे जिनमें one shot revision अवेलेबल है। अब आपको करना क्या है कि आपको अपनी क्लास सेलेक्ट करनी है। आपकी क्लास है यहाँ पर ट्वेल्थ, इसे आप वॉच now पे क्लिक करेंगे। क्लिक करते ही आपके सामने क्लास ट्वेल्थ के सभी सब्जेक्ट्स यानी पूरे one shot revision की प्लेलिस्ट आ जाएगी। आप यहाँ पर देखेंगे कि आपके सभी क्लास के सभी सब्जेक्ट्स हैं। अब जिस भी सब्जेक्ट में आपका एग्जाम होने वाला है आपको क्लिक करना है, जो जो सब चैप्टर्स आ रहे हैं उन्हें सेलेक्ट करना है और वीडियो देखना है। जैसे ही आप सेलेक्ट करेंगे आपका वीडियो स्टार्ट हो जाएगा। इस तरह वीडियो देखिए, अपनी जितनी भी रिवीजन है आप फटाफट कंप्लीट करिए। रिवीजन कंप्लीट हो जाएगा तो एग्जाम भी या टेस्ट भी बहुत अच्छे से हो जाएंगे। लेकिन साथ ही हमारे चैनल को आप सब्सक्राइब भी करिए। इसे करने से ये होगा आगे आने वाले चैनल्स के नोटिफिकेशन आपको बहुत आसानी से मिल जाएंगे और आपको पता चल जाएगा कि कौन से सब्जेक्ट का आगे वीडियो आने वाला है।
हमारे चैनल पे हम बहुत प्रयास करते हैं कि आपकी पढ़ाई हम सुगमता से करा सकें, आपको किसी तरह की बाधा महसूस ना हो पढ़ने के लिए। तो इसलिए हमारे चैनल पे हम जितना भी आपके लिए अध्ययन उपयोगी जो भी, जितना भी आपका मटेरियल होता है वो बहुत ही चुनकर हम लाते हैं, ताकि आपको हम अच्छे से अच्छी क्वालिटी का कंटेंट दे सकें और आपकी पढ़ाई बहुत अच्छे से हो सके। तो हमारी कोशिश यहाँ पर ही बनी रहती है। साथ ही अच्छे टीचर्स आपको पढ़ाते हैं कि आप हर एक चीज़ बारीकी से आपको समझाई जाए, डिटेलिंग से समझाई जाए। कोशिश तरह तरह से हम लोग करते रहते हैं। कभी टेस्ट पेपर है, कभी आपके सैम्पल पेपर्स हैं, कभी क्विक रिविजन्स हैं, कुछ ऐसे इस तरीके से हम आपसे वीडियो लाते भी रहते हैं ताकि आप अच्छे अच्छे से अपनी पढ़ाई करें और अच्छे से एग्जाम दें। इसलिए हमारे साथ बने रहिए। हमारे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब, शेयर ज़रूर कीजिएगा। Thank you for watching, bye bye.